मित्रो नमस्कार अपने बीच भारतिय जनता पार्टी के वरिष्ट नेता केंद्रिय मानों संसाधन विकाश और कौसल विकाश मंत्री मानमे धर्मेंद पुर्धान जी है अपने बीच वरिष्ट नेता और केंद्रिय मंत्री सहरी विकाश मानमे हरदीप सिंग पूरी जी है अपने राष्ट्रिय महामंत्री स्री तरुन चुग जी है अपने जम्मो कस्मीर प्रदेश के अध्यक्ष स्री रविंद रैना जी है अपने पूर्बुप मुख मंत्री डॉक्टर निर्मल सिंग जी और कविंद्र गुपता जी जम्मो कस्मीर प्रदेश के शह प्रभारी स्री आसे सूज जी और जम्मो कस्मीर के जम्मो के सांसद मानमिय जुगल के सोर्जी है मेरा विनम्र निवेदन है श्री तरुन चुग जी से कि आप जो माननिय प्रदान मंत्री जी के नित्रत्तों में आस्था प्रकट करके लगातार भारतिय जनता पार्टी के लोग सदस्ट बन रहे हैं वरिष्ट नेता सदस्ट बन रहे हैं तो मेरा माननिय तरुन चुग जी से आग्रह होगा कि उन दोनों माननियों का परिशे कराएं माननिय तरुन चुग जी पार्टी के बहुत वरिष्ट नेता शिरी दर्विंदर परधान जी शिरी हर्दीप पूरी जी और जम्मू किश्मीर भारती जनता पार्टी काई के अध्यक्ष रविंदर राना जी अमारे दोनों पूरव उपमुक्य मंत्री दोनों पूरव स्पीकर रहे डॉक्टर निर्मल सिंग जी कमिंदर गुपता जी पार्टी के मेरे सेयोगी और सह परभारी शिरी श्वी सूच जी पार्टी के बहुत वरिष्ट नेता और जम्मू किश्मीर के पूरव द्यक्ष सांसत मदुर भाषी श्री जुगल किशोर जी आज दो जम्मू किश्मीर के बहुत वरिष्ट नेता जिनका जम्मू किश्मीर की रायनिती पर बहुत बड़ी चाप है जिन्होंने जम्मू कश्मीर को एक आवाज भी दी है शिरी दविंदर सिंग रहना जी तीन बार विधायक रहे हैं दो बार M.L.C. के नाते एक बार विधायक के नाते वहाँ के बहुत वरिष्ट नेता है इससे पहले नैशनल कॉन्फरेंस में लगबग तीन दशक तक काम किया है और नैशनल कॉन्फरेंस में दो स्टेट्स हैं जम्मू और कश्मीर जो जम्मू स्टेट है जम्मू प्रविजन जिसको वो बोलते हैं उसके अध्यक्ष हैं और पिछले दिनों जम्मू डेकलारेशन जम्मू के कई मुद्धों को इन्होंने बड़ी बेकूबी से उठाया आज भारती जनता पार्टी के आंगन में आए हैं पार्टी के सदस्यता लेने के लिए और संजे मियुक जी और अनिल बुलूनी जी ने आज का ये आयोजन रखा है अभी उनको सदस्यता पार्टी के वरिष्ट नेता दर्मिंदर परधान जी और अर्दीपूरी जी उनको पठका डालकार और उनकी सदस्यता पठ्ची दे करेंगे मैं भारती जनता पार्टी के ओर से उनका स्वागत करता हूँ दो इंदर राना जी ने जम्मू के एक एक गाउं में जम्मू कुष्मिर के एक एक मंडल में एक एक कस्वे में जाकर लोगों को सुना है लोगों के साथ संबंद बनाया है उनकी एक एक उसे रक्षा ना दर्वाब हाव डख साथ हाव डख से द्रख मेरे नाला हो डॉक्टर जितिंदर सिंग जी के साथ आप साथ का परीचे है ही जम्मू से जम्मू कश्मीच से सांसद हैं और पार्टी के बहुत वरिष्ट नेता हैं कैबिनेट मिनिस्टर हैं और डख साब अभी एक परधान मंत्री जी के कारिकरम में थे इसलिए हम सब लोगों ने उसका इंतजार किया मैं परीचे करा रहा था दविंदर जी का बहुत बड़ा योगदान वहां की लोकल पॉलिटिक्स और उसके लिए काम किया है दूसरा परीचे मैं करा रहा हूँ सुर्जी सिंग सलाथिया जी सलाथिया जी दो टरम लेजिस्टेटर रहे हैं जम्मु कुश्मीर के कैबिनेट मिनिस्टर रहे हैं बहुत वरिष्ट नेता हैं सांबा के मूलता रहने वाले हैं और वहाँ एंसी को ये चलाने वाली जो दो बड़ी शक्षिते आज यहां बैटी हैं मैं दोनों का स्वागत करता हूं और विंती करता हूं संजे जी से संजे बलुनी जी से अगली कारवाई शुरू करें मेरा माननिय धर्मेंद प्रधान जी हर्दीप पूरी जी और जितेन जी सिंग जी से आग्र होगा कि आप संजुक्त रूपसे श्री देविन सिंगराना जी को सदस्का प्रपत्र देकर पाटी की सदस्का गरन करें स्री सुर्जी सिंग सालाथिया जी को भी जादे स security जादे सालाथ जादे सालब बूक्वाई सालाथिया जादे जी ह मँ एकका जादे सालब के आदेरा हूचत जी सिंगे सालब का gagn साल मुब को आ जी हूझत् जादेँ झालो नही रहां। सब्स प्रिए यह उखँ नहीं कि सिर्ट नहीं मलाओ जरने हैं झाल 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 पहला अपने केंद्रिय मंत्री मान्मिये डॉक्टर जीतेंडर सिंग्जी से कि आज अपने बीच जो नए सदस से सामिल हुए हैं उसका सब्दों के माध्यम से अभी बादन करें मान्मिये जीतेंडर सिंग्जी हमारे बीच मंतरी परिशद में हमारे सीनियर साथी एवं वरिश नेटा आदनी धर्मेंदर परदान जी राष्ट्री महा मंतरी तरुन जुग जी जमो किश्मीर परदेश के सहे परवारी आशिश सूद जी हमारे जमो किश्मीर के परदेश अध्यक्ष गरविदर नेना जी पूर उपमुख्य मंतरी डॉक्टर निर्मल सिंग जी कुविदर गुपता जी लोकसभा में मेरे सांसत साथी यूगल किशोर जी सबसे पहले तो अभिनंदन है स्वागत है इस परिवार में दो और सदस्या जुड़ रहे हैं देविंदर सिंग जी और सुजीद सिंग जी जिस प्रकार पिछले साथ आठ वर्षों में प्रधान मंत्री जी ने जम्हू किश्मीर को प्राथमिक्ता दी है और आपको समर्ण होगा कि प्रधान मंत्री बनने के तरुंत बात उनके आरंभिक व्यक्तवियों में एक मार कहा गया था के देश के वो शेतर वो हिस्से वो जो राज जो कहीं न कहीं मुखिधारा से छूड गए या पिछली सरकारों की कुताई के कारण प्राथमिता में नहीं आए उनको विक्सित करके विक्सित शेतरों के साथ जोड़ा जाएगा भले पूर वोत्तर हो भले जोओ किश्मीर हो और उस दिन से लेकर के आज तक हम ये भी कैसे भूल सकते हैं कि जो सरव प्रसम डिपावली हुई है 26 अक्तूबर 2014 पर आप तो समझ सकते हैं कि भारतिय समाज में पहली डिपावली का कित्रा महतु रहता है भले वो विवा के बाद हो भले किसी शुबकार के बाद हो और यहां ये पहली बार हम देख रहे थे के परधान मंतरी बनने के बाद अपनी सरव प्रसम डिपावली उन्होंने किश्मीर घाटी में जाकर के बाड़ ग्रस लोगों के बीच में विताई है उस दिन से लेकर के आज तक मोधी जी के नित्रित में जो नवीन भारत न्यू इंडिया की विकास यात्रा चल रही है उसमें जमो किश्मीर को प्राथविक्ता दी गई यदि करोना काल को छोड़ दिया जाए तो मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा काल खंट गुजरा है जब दो तीन मास में एक बार मोधी जी ने जमो किश्मीर का प्रवास ना किया हो और इतनी सव्वेदन शीलता के साथ के हर बार उनका या अगरे रहता कि मैं तीनों शेत्रों को टच करना चाहता हूँ एक ही दिन में उनका प्रवास जमो में भी रहता, सिरी नगर में भी रहता और ले भी रहता और इसलिए यह सभाविक है कि वो प्रतेक नागरिक वो प्रतेक कारे करता चाहे वो इससे पूरो किसी भी बंधन में क्यों ना हो मोदी जी से प्रेजित होकर के जो उनकी प्रतिबंदता है और जो कोई भी राश्च्रवाद और देश भक्ती को प्रतिबंद है उसके लिए स्वभाविक है कि वो इस परिवार का हिस्सा बने इसके उपरांत पांच शेगस दोहजार उनीस के बाद आदी रह्मत रिश्री अमिर्शा जी ने एक नया संविधानिक एवन प्रशासनिक परिवर्तर लाकर के जम्मू किश्मीर को एक नई दिशा दी और उसको भारत की अथ्वार नमीन भारत की विकास यात्रा का एक अभिन नंग बना दिया और साथ ही साथ हमारे राष्ट्रिय अध्यक्ष जेपी नड़्डा जी जो अध्यक्ष बनने से कई बरस पहले तक प्रभारी रहे राष्ट्रिय महामंत्री के रूप में भी उनके बाद जम्मू किश्मीर का दायत तो था पर तेक कार्यकरता को भलीवानत या दूसरे ऑनलाइन माध्यम से संबोदित ना रहते और आज हमें गर्व है कि हम कारे करता हैं उस राजनितिक दल के जो विश्व का सबसे बड़ा राजनितिक दल है और उसके साथ हमारे दो और मित्र जुड रहे हैं एक सांतेतिक अवसर भी है ये जम्मू किश्मीर के उ उन सभी वासियों के लिए चाहे किसी भी संभाग से तालुक रखते हों क्योंकि संतुलित विकास और संतुलित प्रगती का जो संदेश मोदी जी के माध्यम से गया है उसका ये प्रतीक है क्या ये हम सब जूड जाएं जैसे मोदी जी अक्सर कहते कि सबका साथ सबका विका और सबका प्रियास और जम्मु किश्मीर को उन्हां उसी डगर पर लाना उसको खड़े करना उसी शान और शौकत के साथ इसलिए सबका प्रियास अनिवारे है हमारे दो मित्रों ने आज ये सिद्ध करके सारे जम्मु किश्मीर वासियों को कारेकरताओं को राइवनेतिक जी सुतंतरता के 75 वर्ष से गुजर रहे हैं आने वाले सालों में जब भारत विश पटल पर प्रतम सेनी में खड़ा होगा जम्मू किश्मीर उसके मुकड के नूर के रूप में उजवल उजवल दूर से दिखाई देगा एक बार फिर से देवेंदर जी का और सुभी जी का आज की इस पार्टी की जॉइनिंग प्रोग्राम में उपस्ती पार्टी के बरिष्टनेता तथा केंद्रिय मंत्री आदर्णे डॉक्टर जी तिंद्र सिंग जी पार्टी के महमंत्री आदर्णे तरुन चूग जी जामुकास्मिर इकाई के अध्यक्षय रवींद्र जी दो बरिष्टनेता डॉक्टर निर्मल शिंग जी कविंद्र गुपता जी जुगल किश्वर जी सहप्रभारी आशी सूद जी संजय मयूग जी तता आज जामुकास्मिर राजनिती को एक नया करवड देने के लिए हमारी पार्टी में जो दो दिगर्च निताओं की चौइनिंग हुई हमारी पार्टी में ऐसे मेरे मित्र जिनको मैं लंबे अर्शे से जानता था जो भी भार्टी राजनिती की विद्यारती रहेगा जेंड के को अध्यान करेगा ही और ऐसे ही मेरे कभी अध्यान में मैं इसे एक सक्सियत से परिशित हुआ था ऐसे आज हमारी पार्टी में जो जॉइन करें नेशनल कॉंफरेंस छोड़के भारतिय जनता पार्टी में जो जॉइन करें इसे मीत्र देवेंद्र राना जी शुरजित शिंग शलातिया जी यह अपने आप में यह दोनों की उपस्तिती पिछले कुछ वर्सों से जैसे डॉक्टर जीतेंद्र सिंग जी ने कहा भारतिय जनसंग की जमाने से भारतिय जनता पार्टी और देश की संविधान बनने की उपरांत संचद ने कई बार कई गटनाओं की साक्षी रहा है जमुकास्मिर की बिकास कैसे हो जमुकास्मिर की लगों की उर्नत कैसे हो उनकी जीवन ठीक कैसे हो इसकी उपर देश सदैव प्राथिमिंक्तस रखी है भारतिय जनता पार्टी और हमारी लोकोप्रिय परधान मंत्री नरेंदर मोदी जी अनेक आयाम से जेन के से जुड़े हैं उनकी बिचारों से उनकी नेत्रुतों से आज सहमती जताते हुए मित्र देविंद्र नाना जी और सुर्जीत जी ने भारतिय जनता पार्टी में जोइन किये आज धारा 370 दो हजार उन्नीस अगस्ट पांच की उपरांद पिछले दो साल से अनेक काम हुए हैं और आज मैं मानता हूँ उन सारे कामों में विश्वास रखते हुए देविंद्र जी और सुर्जीत जी की जॉइनिंग उस गती उस कामों की गती को उस विकास की प्रबाहा को जामों का समीर और भारत की और मजबूत एक स्तंब भनकें दोनों खड़े रहेंगे मैं उनको पांटी में किंद्रे इकाई की और से और जामों कसमीर इकाई की और से स्वागत करता हूँ मेरा विनम्र निवेदन है जम्मु कसमीर के लोग प्रियनेता और लंबे समय तक विधाय प्रोवेंशियल प्रेसेड़ेंट रह चुके नस्टनल कॉंफरेंस के स्री देवेंद्र सिंग्राना जी से या अपने सब्द रखें मानिए देवेंद्र सिंग्राना जी मानिए दर्मदर परदान जी मानिए डॉक्टर जेटेंद्र सिंग्जी मामanteี้ मानिए तरुन चुक जी पर्देश अध्यक्ष मानिए रिवेंद्र गेना जी मानिये सांसद जमू पूँच पार्लिमेंटरी कॉंस्टिटेंसी मानिये जुगल जी साथ का डिप्टी चीव मिनिस्टर कविंदर गुपता जी और निर्मुल सिंग जी और सह परबारी मानिये शीज सूच जी एक लंबा सफर है सियासित का और उसके चलते एक ऐसा पड़ाव आया जहां मैंने एक जमू डेक्लिरेशन का एवान किया और एक कोशिश की कि एक जमू से पुलिटिकल नेरेटिव पूरे इंकलूसिव जमू कश्मीर के लिए बनाया जाए जो एक ऐसा नेरेटिव हो जो जमू से हो जो जमू का हो और पूरे जमू कश्मीर के लिए हो और इस नेरेटिव को जब मैंने एक शकल दी तो मैंने सभी दलों से बातचीत की उन से कहा कि इसमें अपना योगदान दें क्योंकि एक निशान एक विधान और एक पर्थान के बाद मैं ये समझता था जाती तोर पे कि एक पुलिटिकल नेरेटिव जो है वो जमू का होना चाहिए क्योंकि जमू के लोगों की अपनी एक आंक्शाएं हैं अपनी भावनाएं हैं उनकी अपनी कुछ तवक्तात हैं और उनको एक एक एसास है कि शायद उनके साथ बदसलूखी हुई वो एक इसास कमतरी का शिकारत है और इसलिए हमने कोशिश की कि एक जमू डेकलिरेशन के माद्यम से जमू की आवाज बनाएं क्योंकि हमारा ये मानना था कि अगर जमू से आवाज निकलती है for an inclusive जमू और कश्मीर it'll strengthen the country and it'll strengthen जमू और कश्मीर and also strengthen the ethos of जमू और कश्मीर उसके चलते विबिन दलों से बात हुई civil society से बात हुई intellectual से बात हुई और विरोद अभास भी हुआ कुछ लोगों ने इतराज किया मेरे इस वक्तत वे पे जमाद के अंदर भी कुछ इक्तिलाफाद हुए लेकिन भारती एजनता बाती रिविंदर रायना जी यहां बैठे हैं और मेरे और साथी जो यहां बैठे हैं जो कहीं न कहीं मेरे साथी रहे कहीं legislator में रहे कहीं कहीं रहे इनोंने अपना योगदान देने के लिए और जब मैंने केंद्रिय नेत्रित्र से भी यहां बात की अपने जम्मू डेक्लिरेशन के लिए they were very forthcoming on the जम्मू डेक्लिरेशन और मैं यह समझता हूं कि वक्त आ गया है कि जम्मू की एक आवाज होनी चाहिए जम्मू too should have a narrative for Jammu and Kashmir Jammu also has the right to have a narrative for Jammu and Kashmir a political narrative after all the state was carved out by the Dogras Maharajay Gulab Singh carved out the state and it was Janne Zorawar Singh, a Dogra again who took the boundaries up to Tibet and this Jammu and Kashmir was carved out by the Dogras and there are sacrifices of the Dogras Dogras also must have a narrative, a political narrative on Jammu and Kashmir it will be our endeavor and effort under the leadership of the Bharatiya Janata Party Prime Minister Modi Sahib, Amit Shah Sahib and all the political elite of the party to work to create a narrative and a place for Jammu in Jammu and Kashmir and in the country and to strengthen the secular ethos there are people who want to weaken the ethos of Jammu and Kashmir there are some people who are the perpetrators of the Dixon plan Jammu declaration, we feel, will defeat those who want the Dixon plan to succeed Dixon plan cannot succeed as long as we exist in Jammu and Kashmir and we will not allow Dixon plan and their supporters to succeed and defeat people who stand for the country and have a nationalist approach we join the party with this in mind and we are sure that in the national interest the party will help us take our forward the aspirations of the people of Jammu who feel relegated and have a sense of deprivation I thank Dravindra Pradhan Ji and through you Nada Sahib, Amit Shah Sahib and the Prime Minister Modi Sahib for giving us an opportunity and the President of the Pradesh, Dravindra Rainha Ji and Tarun Chuk Sahib and Sud Sahib for giving us an opportunity to be a part of this party and to work for the party and I am sure we will contribute in a humble way as small workers of the party to strengthen the party and strengthen the people of Jammu and Kashmir and thank you again for giving us a moment thank you for giving us a great breeze before we are going to get a moment thank you for your worship thank you for your worship my name is Deminder Pradhan Ji जिनाब डाप्टर जितिद्र सिंग साथ मंच पे उपस्तित हमारे जम्व किश्मीर के परधान अरविंदर रहना जी मेंबर पार्लिमेंट जुगल कुशोर शेर्मा जी डाक्टर निर्मर सिंग साथ सूद साथ और किविंदर गुपता जी बड़े लंदा अर्शा है एक जमास में रहते हुए आज हमने पिछले 40-45 साल जो है सियासत में जम्व किश्मीर की स्पाल्टेक्स में अपना रोल अदा किया है और आज हम भारती एजनिता पार्टी की मेंबर्शिप के लिए हम इस जमात में शामल हुए हैं मैं दुरिंद्र परधान जी आपका और माननीये हमारे भाई जितन्द डाक्टर जितन्द सिंग जी का और तमाम जो हमारे माननीये परधान मंत्री जी गरे मंत्री जी और जेपी नडा साब मैं सब का और तरण सुग जी का सब का बहाद शुक्र कजार हूँ कि उन्होंने हमें इस पार्टी में शामल किया और आप जो हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे किस तरीके से इस जमात को मजबूत किया जाए और किस तरीके से हम अपना जियनके में जमु कुश्मीर में जो मुश्कलात है उसको कैसे हल किया जाए उसके लिए हम बरपूर कोशिश करेंगे और बार पूर कोशिश करेंगे तो मैं जादा ना कहते हुए जैसे दिवंदर सिंग राना जी ने ये कहा कि हम जमू डेकलरेशन की बात की है ये बात पिछले पांच साथ महिने से हमने इस बात पर काम करना शुरू किया था और ये लोग गुदी जीब हैं महां उनसे भी बात की और बाकी पार्टी को भी आफर किया था कि हम सब अकिठे होके जमू की अवास बनें और जमू कश्मीर ये अवास जो है निकल के जाए और जम्मू कश्मीर के साथ जो इनसाफ किया जाए और हर तरीके से ऐसा काम किया जाए जिसमें से हम मानिये परधानमंत्री जी के और यहां के तमाम जो बीजेपी के नेता हैं इनके हाथों को मजबूत किया जाए करने के लिए बारपूर कोशिश करेंगे काम करेंगे बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद जैहिं। वरिष्च नेता श्रीमान दर्मेंदर परधान जी, परमादर्निये डॉक्टर जदेंदर सिंग जी, भारतिये जनता पार्टी के राष्टिये महामंत्री परमादर्निये तरुन्चुक साहब, श्रीमान डॉक्टर निर्मल सिंग जी, श्रीमान जुगल किशोर शर्मा साहब, श्रीमान कवेंदर गुप्ता जी, श्री आशी सूजी, संजे जी और यहां सभी जो मेरे दो सयोगी जिनूने आज भरतिये जनता पार्टी का दामन थामा है श्रीमान देवेंद्र सिंग राना जी और श्रीमान सुर्जीत सिंग सलाथिया साहब को मैं भारतिय जनता पार्टी में शामिल होने पर हरेदे से भढ़ाई देता हूं और इने धेरों शुप काम नहीं देता हूं और मुझे विश्वास है कि आने वाले दिनों में हम सब मिलक कर पूरे जमू कश्मीर में कारे करेंगे और जो मिशन जमू कश्मीर के अंदर भारतिय जनता पार्टी ने लिया है कि आगामी जमू कश्मीर में परी सीमन होने के बाद डिलिमिटेशन की प्रक्रिया होने के बाद जब जमू कश्मीर में विधान सवा के चुना होंगे प् उसमें काम्याब होंगे और जमू कश्मीर का अगला मुख्य मंतरी भारत ये जनता पार्टी का बने इस विश्वास के साथ मैं आपने दोनुं सहीओगीऊं का जिनूने आज भारत ये जनता पार्टी का दामन थामा है श्रीमान देवेंदर सिंग राना जी और श्रीमान करता हूं और मुझे पूरा विश्वास है हम मिलकर काम करेंगे और इनके पार्टी में शामिल होने से पार्टी की ताकत और पूरे च्रबु कश्मिर में बढ़ी है महेदे से आपका धनेवाद भी करता हूं और आपने वरिष्ट सयोगी साथियों का जो आज इस कारीक्रम में विशेश उपस्तित रहे श्रीमान धर्मेंदर प्रधान जी श्रीमान हर्दी पूरी जी और हमारे मानिय केंद्रिय मंत्री डॉक्टर जेटेंदर सिंग जी महरेदे से आप सब का धन्यवाद करता हूं जो आपने विशेश समय निकाल के यहां आज इस कारीक्रम को जी महरेब इस समय इसाद मैंदर हैं।